हेलो दोस्तों नमस्कार, आप लोग कैसे उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में Kxchange का लाइव Ragistration करके दिखाने वाले हैं। यदि आप Ragistration करना चाहते हैं, अभी तक नहीं किए हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में लाइव Ragistration करके दिखाने वाले हैं, उसके साथ साथ आपको के वाई सी भी करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए जेन्युइन क्रिप्टो करेंसी की अपडेट यानी जिसमें पोटेंशियल होता है उसकी अपडेट समय समय पर प्रोवाइड कराता रहता हूं। पर डे रात दस बजे मैं लाइव भी आता हूं दोस्तों अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से, वहां पर मैं आप लोगों को गाइड करता हूं। जो मेरी दिन भर की research क्रिप्टो करेंसी की होती है उसकी भी अपडेट वहीं पर प्रोवाइड कराता हूं। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो है मैंने Kxchange का जो Ragistration वाला फॉर्म है उसको ओपन किया हूँ। दोस्तों जैसे आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे, जो मैंने लिंक दिया उस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आप देख लीजिएगा यहाँ पर बहुत ही सावधानी के साथ आपको देखना और उसको फिलअप करना है। दोस्तों यहाँ पर दोस्तों देख लीजिएगा ईमेल है और यहाँ पर मोबाइल है। आप ईमेल से और मोबाइल से दोनों से भी Ragistration कर सकते हो। दोस्तों अगर ईमेल से करना है तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डाल देना है, यहाँ पर एक आपको पासवर्ड बना लेना है दोस्तों, उसी को यहाँ पर पासवर्ड आपको पासवर्ड यानी दर्ज कर देना है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको रेफरल कोड की आवश्यकता पड़ेगी, यहाँ पर आपको रेफरल कोड की आवश्यकता पड़ेगी, वो चीज़ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप जाके वहाँ से ले लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर कैप्चा है, कैप्चा पर आपको क्लिक करना होगा I am not robot पर। उसके बाद में जो इनकी टर्म एंड कंडीशन है इस पर जो है आपको क्लिक करके ओके कर देना है। उसके बाद में दोस्तों ये सबमिट पर क्लिक कर देना है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए इतना कर लेते हैं दोस्तों, अगले स्टेप पर हम आपको ले चलते हैं।
तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे हो कि Ragistration हमारा सक्सेसफुल हो गया है। जो हमारे ईमेल पर लिंक आया था मैंने जैसे उसको क्लिक किया, मेरी ईमेल आईडी भी कंफर्म हो चुकी है, यानी वेरीफाई हो चुकी है। अब अगला ऑप्शन जो है लॉगिन का आ गया है। अब लॉगिन जो करना है दोस्तों देख लीजिएगा, यहाँ पर आप लोग यहाँ पर अपनी ईमेल को डाल देना है जो Ragistration के समय आपने डाला था। यहाँ पर पासवर्ड को डाल देना जो आपने पासवर्ड बनाया था। यहाँ पर आपको I am not robot पर क्लिक कर देना है, वेरीफाई हो जाएगा, कैप्चा है। यहाँ पर साइनिंग पर क्लिक कर देना दोस्तों। चलिए इतना करने के बाद में अगला प्रोसेस आपको बताते हैं दोस्तों। दोस्तों देख रहे हैं ना कि मेरा जो है लॉगिन हो गया है। अब आप भी लॉगिन कर लेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको करना कुछ नहीं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों मेरे पास जीरो बी एन बी है, चूँकि मैंने कोई ट्रांजैक्शन नहीं किया है। I N R भी हमारा जीरो है दोस्तों। ये बी एन बी के ब्लॉकचेन पर रन कर रहा है Kxchange भी दोस्तों। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले के वाई सी करनी है। के वाई सी करने के दोस्तों यहाँ थ्री डॉट दिख रहा है, जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों के वाई सी का ऑप्शन है, आप के वाई सी करेंगे यहाँ पर क्लिक करके। अगर आप किसी को रिफ़र लगाना चाहते हैं, रिफ़र करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर रिफरल पर क्लिक कर देंगे, आपका रिफ़र मिल जाएगा, आप कॉपी कर लीजिएगा, सेंड कर दीजिएगा अगले को, ठीक है दोस्तों।
लेकिन दोस्तों मुझे यहाँ के वाई सी करनी है, इसलिए जो हमें के वाई सी पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं के वाई सी पर क्लिक कर दे रहा हूँ दोस्तों। जैसे के वाई सी पर क्लिक कर देता हूँ दोस्तों तो जो मेरा ईमेल I D verify हुआ है वो यहाँ दिखेगा। अब इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना है दोस्तों। सबसे पहला जो ऑप्शन है दोस्तों इसको देख लीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि यदि आप कंटिन्यू विदाउट के वाई सी process करते हैं, यानी आप के वाई सी विदाउट किए अगला इसमें प्रोसेस करते हैं तो आप केवल डिपॉजिट कर पाएंगे, ना कि विड्रॉ कर पाएंगे दोस्तों। लेकिन हमें विड्रॉ भी लेना है दोस्तों, ठीक है, विड्रॉ लेना है, इसलिए इस ऑप्शन को नहीं चुनना है दोस्तों। अगर आप इस ऑप्शन को चुन लेते हो तो कहीं ना कहीं आपका फिर गड़बड़ हो जाएगा दोस्तों और आप जो है विड्रॉ नहीं ले पाओगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे पहला वाला ऑप्शन नहीं लेना है। अब जब पहला वाला ऑप्शन नहीं लेना है तो यहाँ देख रहे होंगे दोस्तों ये दूसरा वाला ऑप्शन है ना दोस्तों, इसी को सिलेक्ट करना है। चलिए इसको मैं सिलेक्ट कर ले रहा हूँ दोस्तों। जैसे यहाँ सिलेक्ट करता हूँ दोस्तों कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। अब यहीं पर दोस्तों देख लीजिएगा, आपको समझने वाली बात है, समझिएगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर अपना एक जो है I D choose करना है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पर मैं जैसे क्लिक कर दे रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर मैंने डी एल सेलेक्ट किया है। यहाँ पर दोस्तों देख लीजिएगा और भी चीज़ें हैं, डी एल भी है, पासपोर्ट है, गवर्नमेंट इशू I D यानी आधार कार्ड, जो भी आप चाहते हैं एक सिलेक्ट कर लीजिए दोस्तों। मैं यहाँ से आधार कार्ड अपना सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। आप देख रहे हैं गवर्नमेंट I D issue मैं सिलेक्ट कर लिया हूँ, यानी आधार कार्ड दोस्तों। अब इसका नंबर जो है दोस्तों ना यहाँ डाल देना है दोस्तों, ठीक है ना, नीचे नंबर डाल देना है। उसके बाद थोड़ा सा और स्क्रॉल करना है दोस्तों। यहाँ पर जो है देख लीजिएगा फ्रंट साइड फ़ोटो अपलोड करना है ब्राउजर पर क्लिक करके। यहाँ पर बैक साइड फ़ोटो अपलोड करना है दोस्तों। यहाँ पर सेल्फी अपलोड करना है। लेकिन सेल्फी को दोस्तों जैसे आप सतोशी बी टी सी एस में जब वेरिफिकेशन करते थे तो हाथ में I D को लेकर के एक फ़ोटो खींचते थे सेल्फी, उसको अपलोड करना है। उसके बाद दोस्तों ये जो है आपकी जो बैक साइड या फ्रंट साइड या सेल्फी है वन एम बी से कम होनी चाहिए। आप वन एम बी से कैसे कम करोगे आप इसको जानते हो, आप लोग नहीं जानते हो तो आप बताइएगा, comment करिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि अपनी पिक को कैसे आप वन एम बी से कम कर सकते हो। वन एम बी से कम करके आप गैलरी में रख लीजिए, यहीं से डायरेक्ट गैलरी में जाइएगा और अपलोड कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। आपकी के वाई सी जो है प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद में थोड़ा सा और नीचे जाएंगे दोस्तों तो देख लीजिएगा यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर भी कुछ दिया गया है, देख लीजिएगा। यहाँ पर एड्रेस प्रूफ डालना है दोस्तों, ये एड्रेस प्रूफ। आप एड्रेस प्रूफ में क्या डालेंगे दोस्तों, एड्रेस प्रूफ में दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आ जाएगा, बैंक स्टेटमेंट आप डाल सकते हो, क्रेडिट कार्ड देख लीजिएगा स्टेटमेंट है वो भी डाल सकते हो दोस्तों, ठीक है। तीसरे नंबर पर गवर्नमेंट इशू I D है, यानी आधार कार्ड का बैक साइड जो है आप यहाँ पर अपलोड करना है। पहले तो आपको यहाँ पर जो है गवर्नमेंट इशू I D को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों देख लीजिएगा फिर यहाँ पर कह रहा है कि वन एम बी से कम जो है दोस्तों ये जो बैकग्राउंड है इसको आप जो है अपलोड करिए, यानी जो है आधार कार्ड का बैक साइड का फ़ोटो अपलोड करिए। उसके बाद सबमिट कर दीजिए दोस्तों, आपकी के वाई सी डन हो जाएगी कुछ ही देर में, यानी घंटे दो घंटे लग सकता है, चौबीस घंटे भी लग सकते हैं दोस्तों। आपकी के वाई सी वहाँ से डन कर दी जाएगी। जैसे डन कर दी जाएगी दोस्तों तो अगला प्रोसेस आपको करना होगा। तो चलिए दोस्तों इतना पहले हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद में अगला प्रोसेस जो आता है उसको बताते हैं दोस्तों आपको। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे कि मैंने जो है अपनी I D को और back side front side upload कर दिया है, सेल्फी भी अपलोड कर दिया है। यहाँ पर सबमिट पर क्लिक किया है, सबमिट हो रहा है दोस्तों, थोड़ा सा समय लेगा, प्रोसेस हो रहा है दोस्तों।
नीचे भी दोस्तों हमने जो है अपने आधार कार्ड का बैक साइड का फ़ोटो अपलोड कर दिया है। यहाँ सबमिट पर क्लिक कर दिया, सबमिट यहाँ पर भी हो रहा है दोस्तों और यहाँ पर भी हो रहा है दोस्तों। अब थोड़ा सा हमें वेट करना होगा, थोड़ी देर में साइड पर जो है ये अपलोड हो जाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों ये आइडेंटिफाई डॉक्यूमेंट अपलोडेड, यानी दोस्तों ये अपलोड हो गया है, मेरा जो भी डॉक्यूमेंट था वो अपलोड हो गया दोस्तों। देख रहे हैं ना, कुछ इस प्रकार से है दोस्तों। अब हमें वेट करना पड़ेगा थोड़ी देर के लिए। जैसे ही वहाँ से मेरी के वाई सी डन हो जाती है तो हमें जो है अगला प्रोसेस करने को ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं दोस्तों, जैसे हमें अगला प्रोसेस करने का ऑप्शन मिलता है तो हम आपको बताते हैं दोस्तों। यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर दिख रहा है कि भाई अभी आपका वेरिफिकेशन है, डाको डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टेटस दिख रहा है, I D proof not verified, address proof not verified, ठीक है ना। अभी वेरिफिकेशन नहीं हो पाया दोस्तों, मैंने अपलोड कर दिया दोस्तों, ठीक है। तो आप भी अपलोड कर देंगे और वेट करेंगे दोस्तों। जैसे यहाँ पर वेरीफाइड हो जाता है, टिक लग जाता है, तो हम लोग जो है अगला प्रोसेस यानी ट्रांसफ़र वाला जो सेलेबल कॉइन है उनको एक्सचेंज पर कैसे हम ले आएंगे उसके बारे में प्रोसेस हम बता देंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए इतना दोस्तों हम लोग पहले कंप्लीट करते हैं, पहले वेरीफाई होने दीजिए अपने अकाउंट को, उसके बाद में अगला प्रोसेस करते हैं दोस्तों।